अश्कार दोस्तों, आउ सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं बेबी स्वेटर का इस सेकंड पार्ट को लेकर हाजर हूँ मैंने कहा था, मैंने यहाँ पे चौदा लाइन कंप्लीट कर लिया है छे हरे का, चार सफेद का और ये चार हरे का तो चौदा लाइन कंप्लीट हो गया है और इसके साथ ही बेबी का कंदे का पोर्शन त्यार हो गया ये आस्तिन हो गया और ये कंदे का पोर्शन त्यार हो गया तो अब हम इसके दो भाग करेंगे हमारा एक आस्तिन बन गया और कंदा बन गया अब ये दो भाग करेंगे एक ओर हमारा फ्रंट पार्ट होगा दूसरी ओर बैक पार्ठ होगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे देखिए हमारे सलाई में इसमें 132 स्टिचज हैं 34 जो हमने एक साइड ने बढ़ाया थे और 64 आसतिन पर टोटल वन थर्टी टू तो अब हम इसके दो पार्ट करेंगे और सिर्फ 66 फंदे ही हम बुनेंगे तो अपने पैटर्न को कायम रखते हुए 66 छाँचट फंदे हम बुनेंगे तो फ्रेंट्स मैंने इसे दो रंग में बनाया है आप चाहें तो मल्डी कलर में या फिर बचे हुए उनका उप्योग करते हुए भी बना सकते हैं एक ये फ्रेंट्स 66 फंदे बुने जा चुके हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64 और 6, 8 तो 66 फंदे एक तरफ बुने गए हैं और 66 फंदे दूसरी तरफ शेश हैं अब हम दूसरी तरफ न जा कि यहीं से टॉन कर लेंगे और अब हमें 24 लाइन बुनना है एक लाइन यह कम्प्रीट हो गया है और तेस लाइन और बुनेंगे और अपने पैटरन को कायम रखेंगे एक तरफ 24 लाइन बनाने के बाद हमें दूसरी तरफ भी 24 लाइन बनाना होगा यह हमारा दूसरा लाइन कम्प्लीट हो चुका है और तीसरा लाइन हम बना रहे हैं तो हम गे चौबिस लाइन बनाना होगा और फिर चौबिस लाइन बनाने के बाद दूसरी तरब भी चौबिस लाइन बनाना होगा और इसके साथ ही ये गले का portion complete हो जाएगा तेखिए friends बुनाई करते हुए हम दूसरी side में आ गया है और ये हमारा गले का portion है और इसके साथ ही तीसरी line complete हो गई है तो अब हम यहाँ पे एक फंदा घटा देंगे यानि दो फंदे को एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे अब सलाई पे 65 stitches रह गया है और फिर सभी फंदे को उल्टा बुन लेंगे देखिए friends ये हमारे दो पार्ट करने के बाद ये पांचवा line भी complete हो गया है और अब ये छठा line है तो छठे line में भी हम दो फंदो को एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे अब हमारे सलाई पे 64 stitches हैं और सभी फंदे उल्टे बना लेंगे देखिए friends हरे रंग के उनका ये तीसरा line है और हम गले की तरफ आ गया है और अब हमें यहीं से पलटना है और यहां पे हम अपना तीसरा फंदा गटा दे गए हमने हर देखिए हमने दो हिस्सा करने के बाद दो line plain बुना है उसके बाद हर उल्टी line में एक एक फंदा गटाया है यह हमारा तीसरा फंदा गटाया है इस line में हमारा तीसरा फंदा गटाया है एक यहां दूसरा यहां और तीसरा इस line में तो हमने तीन फंदे गटा दिये हैं और 66 में से तीन मैनस हो गए तो अब सलाई में 63 फंदे रह गए हैं और देखिए इसका शेप इसे बोटने की तरह बन रहा है सारे फंदे अब हम उल्टे बना लेगे देखिए फ्रेंट्स नवा line complete हो गया है हमने तीन फंदा गटाया चौथे में छटे में और आठवे में तो अब हमें नौ से लेके 17 line तक कुछ भी ने करना है अपने pattern को कायम रखते हुए सिर्फ बुनाई करने है अपने pattern को कायम रखते हुए सिर्फ बुनाई करने है फिर 18 line में जैसे जैसे हमने घटाया है वैसे वैसे हमें फंदे बढ़ाने होंगे 18 में 20 में और 22 में हम एक एक फंदे बढ़ाते जाएंगे तो मैं 17 line complete करके आपको दिखाते हुए